Hello hello friends, good morning. आप सभी के साथ साथ मेरा भी बढ़िया चकाचक चल रहा है। हर रोज़ की तरह आज भी उठ गए थे चार बजे और मेरा काम स्टार्ट हो गया, मॉर्निंग का काम। काम तो होता ही रहेगा, उससे पहले एक अच्छे से थॉट देख लेते हैं। जितनी मिली है उसमें तो खुश होना ही चाहिए, लेकिन उससे ज़्यादा पाने का ख्वाहिश हमेशा रखनी चाहिए और उन ख्वाहिशों को पूरी करने के लिए, कल को आसान बनाने के लिए आज कड़ी मेहनत करनी पड़े तो ज़रूर करनी चाहिए। क्योंकि अगर हम अपने सपनों को सच करना चाहते हैं तो सपनों को ध्यान से, पास से देखना होगा। अगर हमें सफल होना है तो बस एक ही चीज़ पे ध्यान देना होगा। जो चीज़ हमें, जो काम हम कर रहे हैं उसमें हमें एकाग्रता लानी होगी और ख़ुद के मन को दृढ़ करना होगा। इसीलिए तो कहा गया है कि जंग का हारा हुआ जीता जा सकता है, लेकिन मन का हारा हुआ अगर इंसान जो हार गया अपना मन से, उसको जीतना या फिर उसको सफल होना एक ख्वाब बन के रह जाता है। हर छोटा बदलाव हम, हमें बड़ी कामयाबी दिला सकती है। तो फ्रेंड्स, ये पॉजिटिविटी के साथ चलिए आज की वीडियो हम शुरू कर दिए हैं। और ये जो कपड़ा है ना, ये दो तीन दिन का कपड़ा है जो कि बारिश हो रही थी तो सूखा नहीं था, तो कल शाम को सूखा तो सब यहीं पे पड़ा हुआ है। तो हम कपड़ा पहले तह लगा लेते हैं। और जो प्लास्टिक कबाड़ रहे थे माइका में से, उसका ऊपर का लेयर में एक प्लास्टिक का लेयर रहता है, तो वही प्लास्टिक जब कबाड़ते हैं ना तो कबाड़ने में तो बड़ा मज़ा आता है। और सुबह सुबह अगर कोई ऐसा काम करे जो करने में बड़ा मज़ा आता हो तो मन और खुश हो जाता है। तो बस वो प्लास्टिक जब हम कबाड़ते हैं ना तो बड़ा मज़ा आता है। इसलिए हम जब भी जाते हैं उस रूम में तो एक ना एक लेयर ज़रूर कबाड़ते हैं। तो बस वो भी हो गया था। और यहाँ पे देखिए मेरा सारा कपड़ा भी तह लग गया। और सुबह का जो काम है झाड़ू पोछा का वो हो रहा है। और यहाँ बेड आप लोग देख रहे होगे ना, इस पे बेड नहीं पड़ा है, सिर्फ पलाई दिख रहा है। तो उस रूम में काम हो रहा है, बहुत ज़्यादा डस्टिंग हो रहा है, बहुत ज़्यादा, इसीलिए सारा हम समेट के ढक के रख दिए थे। कितना भी, जितना भी दरवाज़ा बंद रखते हैं वो डस्ट अंदर घुस ही जाता है और वही डस्ट रसोई में भी घुसा हुआ। रसोई तो खैर बंद करके रखते ही हैं, लेकिन कितना बंद करके रखेंगे, जब तक खाना बनेगा तब तक तो खुला ही रहेगा ना। इसीलिए दीपावली की साफ़ सफाई तो हुई थी, लेकिन आज मेरी किचन की डीप क्लीनिंग साफ़ सफाई फिर से होगी। डीप क्लीनिंग का मतलब ये प्लेटफॉर्म जो है यहाँ पे ये वाला पूरा अच्छे से क्लीन करेंगे, साफ़ करेंगे। उसके लिए हम पानी चढ़ाए हैं, गर्म पानी, क्योंकि ठंड का दिन है। तो ठंड के दिन में अगर सुबह सुबह कुछ काम करते हैं, पानी वाला काम, तो गर्म पानी से करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है हमारे लिए भी और रसोई के लिए भी। मतलब हमारे आ, हमें तो गरम गरम अच्छा ही लगेगा साफ़ करने में और रसोई भी चकाचक ज़्यादा साफ़ होगा गर्म पानी में। तो थोड़ा सा इसमें हम सर्फ डालें गर्म पानी में और इसको अच्छे से थोड़ा सा रगड़ेंगे। ये वाला सामने जो टाइल्स दिख रहा है ना, ये टाइल्स, उसके बाद थोड़ा सा चेंजिंग भी लाएँगे, डेकोरेट भी थोड़ा सा करेंगे। तो आप लोग देखते रहिए, बने रहिए वीडियो में। और जब बहुत जल्दी जल्दी किचन साफ़ करते हैं तो चिमनी को खोल के साफ़ नहीं करते हैं। चिमनी को भी ऊपर ऊपर से ही साफ़ कर दिए थे क्योंकि दीपावली में डीपली हुआ था खोल के, तो अभी खोल के नहीं किए। लेकिन हाँ, ऊपर से जो किए हैं उसमें ही बहुत अच्छा साफ़ हो गया। ये वाला खोल के सिर्फ उसमें से तेल निकाल दिए, जिसमें वो लंबा दिख रहा है ना, उसमें तेल जमा हुआ रहता है। उसके बाद सारे डब्बों को हटाए सामने से ही और सारा को पोछेंगे क्योंकि सारा चटचटाहट सब में आ ही गया था। और किचन ऐसा चीज़ है ना कि यहाँ खाना बनता है तो सबसे ज़्यादा गंदा भी यही होता है, लेकिन अगर इसे साफ़ सुथरा ना रखें तो फिर वो बढ़िया नहीं कहते हैं। ये वाला देखिए डब्बा आया है, नया डब्बा है और इसका शेप इतना खूबसूरत है कि मुझे ऐसा वाला डब्बा बहुत पसंद, जिसका ऊपर से नीचे तक का बराबर रहे, मतलब लंबाई और चौड़ाई सेम सेम रहे। और जब इस टाइप का अगर डब्बा चार पाँच छः सात एक सेट हो जाता है तो बहुत अच्छा लगता है रसोई में रखने में। कहीं भी रखिए, कोई भी चीज़ इसमें डाल के रखिए, भर के रखिए या फिर खाली डब्बे भी रखिए, तो ये रसोई की खूबसूरती बढ़ा देती है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला डब्बा हम सजा दिए थे। हालांकि ये वाले डब्बे में ड्राई फ्रूट्स रखना ज़्यादा अच्छा माना जाता है, अच्छा मतलब लगता है थोड़ा अच्छा बढ़िया, क्योंकि इसका ढक्कन भी आसानी से खुल जाता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। और यहाँ पे हम इस तरह से थोड़ा सा डेकोरेट किए, थोड़ा सा अच्छे से साफ़ कर दिए और सजा दिए। थोड़ा बदलाव अगर आ जाता है, कुछ साफ़ सफाई करते हैं और बदलाव लाते हैं तो फिर अपने आप में थोड़ा अच्छा लगता है, बस अच्छा अच्छा फील होता है। उसके बाद सारा कुछ हम साफ़ किए थे गर्म पानी से, लेकिन थोड़ा तो ठंडा पानी छूना ही पड़ा, लेकिन खैर थोड़ा ही छूना पड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं। और फिर लगे हाथ ये वाला बास्केट भी हम कर लेते हैं बर्तन रखने वाला। थोड़ा सा ना गर्म पानी में जब सर्फ डालते हैं तो खैर ठंडा का दिन है, बहुत जल्दी ही ठंडा हो गया था, लेकिन फिर भी हम इतना जल्दी जल्दी हाथ चला रहे थे कि ठंडा होने से पहले ही ये हम काम सब निपटा दें। तो बस अब ये वाला भी साफ़ हो गया। और अभी आप लोग देख रहे होंगे कि अंधेरा ही है, बहुत ज़्यादा अंधेरा है, खिड़की से बाहर दिख रहा होगा, ठंडा है, कुहासा है, बहुत जल्दी धूप नहीं निकलता, बहुत जल्दी मौसम थोड़ा साफ़ नहीं होता है सुबह सुबह वाला, तो बस वही बात है। खैर अभी टाइम हो गया था, पाँच साढ़े चार पाँच बज गया था, आधा घंटा मुझे लगा उधर काम में समेटने में। उसके बाद ही हम आए थे इधर कि अब रसोई की साफ़ सफाई करने के बाद यहाँ से निकलेंगे और सीधा स्नान करेंगे। तो ये देखिए हम फाइनल दिखा रहे हैं। और ये सब जो धोए थे ये सब पड़ा हुआ है इसी तरह, जब तक हम स्नान करें तब तक ये सूख जाएगा।
और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रसोई का ये नीचे वाला भाग, जहाँ से ये सिंक का नीचे वाला, यहीं पे से बदबू भी आता है और यहीं से मतलब इसको साफ़ करना, ये तो आठ दिन पे मतलब वीकली, वीकेंड इसका सफ़ाई हो जाता है। इसकी सफ़ाई अगर हम वीकेंड में ना करें तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जा, हो जाती है हमारे लिए भी और हमारे रसोई के लिए। तो तो इसको तो हम बहुत अच्छे से साफ़ किए और इसको साफ़ करते हैं वैसे भी हम आठ दिन पे संडे के संडे कर ही देते हैं इसको साफ़। ये रूटीन बना के रखे हैं कि आठ दिन पे ही ये संडे के संडे ये सिंक के नीचे वाला हिस्सा साफ़ करना है। तो देखिए इसको भी साफ़ कर दिए और यहाँ पे हम वो गला गोली रख दिए फिनाइल, इससे थोड़ा सा खुशबू भी अच्छा आता है और थोड़ा वो बैक्टीरिया वाला नहीं आता है। और ये देखिए चिमनी भी हमारा ऊपर ऊपर से अच्छा से साफ़ हो गया, चकाचक, मतलब वो चिक चिक वाला साफ़ हो गया, पूरा चकाचक साफ़ हो गया। चूल्हा भी अच्छे से धो दिए थे।
Hello hello friend, good morning. तो आज मॉर्निंग में ही बहुत ज़्यादा काम हो गया। वैसे तो डेली हो जाता है, लेकिन डेली वाला जो काम है वो तो होगा ही। और आज हम पोछा नहीं लगाएँगे, शायद हो सकता है तो लेट हो जाए तो सिर्फ यहाँ रसोई में लगा के छोड़ देंगे, और अगर टाइम मिलेगा तो देखते हैं, जैसा टाइम मिलेगा वैसा करेंगे।
और अब स्नान करने के बाद हम सीधा जा रहे हैं अपने पूजा पाठ में, मतलब पूजा पाठ कर लेंगे उसके बाद ही फिर आगे का काम। और ये देखिए आप लोग भी दर्शन कर लीजिए, हमारे ठाकुर जी का पूजा पाठ हो गया और भोग भी लगा दिए और अब जा रहे हैं। और देखिए आज धूप तो हुआ है, अच्छा खासा धूप है, लेकिन हाँ कनकनाहट बहुत ज़्यादा है, ठंड है क्योंकि हवा चल रहा है धीरे धीरे से। और हवा जब बारिश के बाद जो हवा चल रहा है तो ये हवा में बहुत ज़्यादा ठंडापन है, बहुत ज़्यादा कनकनी वाला ठंडा है। तो स्वेटर तो हम पहन ही लिए थे, फिर भी ठंडा लग रहा था। और ये देखिए अभी आया है सब्जी, तो सब्जी खैर आज आया है, लेकिन आज प्लानिंग कुछ और है बनाने का मेरा नाश्ता में, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा काम हो जाता है सुबह का तो कुछ ऐसा नाश्ता बनाते हैं जो कि हल्का फुल्का हो और जल्दी झटप झटपट बन जाए, बस ऐसा ही बनाएंगे। बहुत ज़्यादा ये नहीं कि रोटी सब्जी बनाओ तो बहुत टाइम भी लगेगा और बहुत ज़्यादा थक भी जाएंगे, इसीलिए नाश्ता हम कुछ शॉर्ट में बनाएंगे। तो नाश्ता शॉर्ट में क्या बनाएंगे, पहले तो हम सब्जी धो लेते हैं, क्योंकि बाहर से जब सब्जी आता है तो धो के ही रखते हैं। वो कोरोना वाला जो आदत है ना, वो आदत बस लगा हुआ ही है और बढ़िया आदत जब लग जाए तो छोड़ना भी नहीं चाहिए। और यहाँ पे नया वाला आलू भी आया था।
और चना का साग आया था तो चना का साग को भी धो के रख लिए और चना का साग धोए हैं के धोने के बाद इसको रखे हैं, ये बनेगा लंच में, अभी नहीं, लेकिन नाश्ता के तैयारी अभी कर ले रहे हैं। नाश्ता के तैयारी में हम कर लिए थे, क्या कर लिए थे, ये चावल फूलने के लिए रात में दिए थे तो चावल को तो पीस लिए और पीसने के बाद सिर्फ चावल है और कुछ भी नहीं इसमें डाले हैं। आ, मतलब दाल दाल चावल का चिल्ला तो हम बहुत बार शेयर किए ही हैं आप लोग के साथ, और ये सिर्फ चावल है, दाल नहीं है, इसका कलर देख के लग रहा होगा। और यहाँ पे काट लिए थे थोड़ा सा, एक बड़ा सा प्याज चॉप किए थे, पाँच छः हरी मिर्च और एक छोटा सा गाजर था, उसको भी हम कद्दूकस कर लिए थे, और ढेर सारा धनिया पत्ता और एक टमाटर था। सारे को हम बस ऐसे ही जितना बारीक हो सके काटें या फिर उसको चॉप करें। और उसके बाद इसमें हम कोई मसाला नहीं डालें, सिर्फ नमक डालें, कोई भी मसाला नहीं, बस जो डालें आप लोग के सामने डालें। और ये बैटर जो चावल का रहेगा ये बहुत ज़्यादा पतला रहेगा, बिल्कुल भी थिक नहीं रहेगा। बस अब तवा निकालें और तवा चढ़ा रहे हैं, फटाफट से बना ले रहे हैं। एक ऐसा चीज़ बनाएंगे कि जिसको खाने के लिए ना तो सब्ज़ी की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही भुजिया की, ना ही चोखा की, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चटनी वटनी कुछ नहीं, बस ऐसे भी खाया जा सकता है। तो बस उसको हम डाल दिए और हेल्दी नाश्ता भी हो जाएगा, बहुत हेल्दी। ये बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चे बड़े सबको पसंद आने वाले हैं ये। और बच्चों के टिफ़िन में तो अगर एक दिन दे दोगे ना तो वो रोज़ रोज़ मांगेगा, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस उसको तवा को बस पहले हम डोसा तवा बना लिए, उसको प्याज रगड़े, उसमें पानी डाले और कपड़ा से पोंछ दिए। उसके बाद यहाँ पे हम ये बैटर जो था पतला बैटर रहेगा, पतला पतला बैटर को ऐसे ही डालते गए हैं। और थोड़ा सा सरसों का तेल ऊपर से, हम लोग खाने में सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं तो इसलिए खाना बनाने में भी बहुत ज़्यादा हर चीज़ में सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा सा, मतलब क्या कहेंगे इसे, हेल्दी सा डोसा बन के तैयार हो गया, सिर्फ चावल का और कुछ सब्जियों का। और बहुत मतलब आसानी से ये निकल रहा था, बिल्कुल भी तवा में चिपक नहीं रहा था। तो जितना खूबसूरती से ये बन रहा था ना, उतना ही टेस्टी खाने में भी लगा था, बहुत टेस्टी लगा था ये खाने में। तो इसको एक बार ट्राई कर सकते हो आप लोग अगर मन है तो। ये मैं नहीं कहूँगी कि आप लोग ट्राई करो, मेरा जो रूटीन है वही रूटीन आप लोग फॉलो करो, नहीं, सबका अलग-अलग अपने घर के अनुसार दिनचर्या होता है, अपने अनुसार होता है, लेकिन हम जो अपने दिनचर्या जो फॉलो करते हैं बस वही आप लोग के साथ शेयर करते हैं। तो बस यहाँ पे मेरा सारा धीरे-धीरे करके सारा नाश्ता बन गया था।
और सर्दी वाले ये सब नाश्ते हैं, ठंड के मौसम में ये सब नाश्ते खाने को मन करता है, थोड़ा ज़्यादा अच्छा भी लगता है, टेस्टी भी लगता है। और मेरा सारा नाश्ता बन गया था, सारा का सारा परफेक्ट बना था, एक भी नहीं बिगड़ा था। तो चलिए आज के नाश्ते के साथ अब टाटा बाय बाय कहने का भी टाइम हो गया है। इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं यहीं पे, फिर आप लोग से कल मिलते हैं। Tata bye, see you.